हेलो दोस्तों, आपका Diler Purvanchal में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में एक बार फिर उत्तर प्रदेश के एक बड़े बाहुबली नेता के गाड़ी का VIP No बतायेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम जिस बाहुबली नेता के गाड़ी का VIP No बताएंगे उनको किसी परिचय की मोहताज नहीं। आज हम आपको उत्तर प्रदेश के शेरे पूर्वांचल बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव के गाड़ी का VIP No बताएंगे। पूर्वांचल में जब बाहुबली उमाकांत यादव का काफिला चलता है, उसको देखकर विरोधी परेशान हो जाते हैं और उनमें खलबली मच जाती है। बाहुबली उमाकांत यादव की लोकप्रियता इतनी है कि उनका काफिला जिस रास्ते से गुजरता है वहां पर लोगों की भीड़ जुट जाती है। जहां भी उनकी गाड़ी रुकती है सैकड़ों की संख्या में लोग जुट जाते हैं अपने नेता को देखने के लिए। आज हम बाहुबली उमाकांत यादव के गाड़ी का VIP No बताएंगे। उमाकांत यादव अपने काफिले में वाइट कलर की फॉर्च्यूनर कार लेकर चलते हैं। उनके पास एक से बढ़कर एक लग्जरी गाड़ियां हैं और बड़े-बड़े महंगी-महंगी गाड़ियां हैं उनके पास, लेकिन वे अपने काफिले में सफ़ेद कलर की फॉर्च्यूनर लेकर चलते हैं। उनके काफिले में छः से सात गाड़ियां होती हैं, जिसे देखकर विरोधियों के पसीने छूट जाते हैं। बाहुबली शेरे पूर्वांचल उमाकान्त यादव का क्षेत्र में बड़ा जलवा है। पूर्वांचल के वह दबंग नेता के तौर पर जाने जाते हैं और पूर्वांचल में उनकी तूती बोलती है। बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव के गाड़ी का नंबर ट्रिपल जीरो फाइव है। अगर आपको पूर्वांचल की सड़कों पर पाँच से छः गाड़ियों का काफिला दिख जाए तो आप समझ जाएं कि यह काफिला शेरे पूर्वांचल बाहुबली उमाकांत यादव का है। एक बार फिर से जान लें, बाहुबली उमाकांत यादव के गाड़ी का VIP No triple zero five है। दोस्तों, इस नंबर की आपको और भी गाड़ियां दिख सकती हैं, लेकिन हम आपको ऐसा इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये उत्तर प्रदेश के एक बाहुबली नेता का गाड़ी का नंबर है। कोई भी गाड़ी हो उसका कई नंबर होता है, लेकिन इस नंबर की गाड़ी एक बाहुबली लेके चल रहा है, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। ट्रिपल जीरो फाइव नंबर की गाड़ी पूर्वांचल में शेरे पूर्वांचल बाहुबली उमाकांत यादव लेकर चलते हैं। अगर रोडों पे आपको यह काफिला दिख जाए तो आप समझ जाएं कि यह बाहुबली उमाकांत यादव का गाड़ी का काफिला है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग जाए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.